Hello friends, Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए पिज़्ज़ा की रेसिपी लेकर आए हैं। पिज़्ज़ा तो आपने बहुत बनाए होंगे और बहुत खाए होंगे, लेकिन आज हम कुछ यूनिक ट्राई करेंगे। इस पिज़्ज़ा का बेस हम घर पर बनाएंगे, वो भी ज्वार के आटे से। ज्वार के इस पिज़्ज़ा की रेसिपी बहुत ही आसान है। इसे हमने ओवन के बगैर तवे पर बनाया है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। पिज़्ज़ा बेस बनाने के लिए हमने 250 ग्राम ज्वार का आटा लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून नमक और नमक को आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप पिज़्ज़ा ओवन में बना रहे हैं तो इस स्टेज पर आप इसमें बेकिंग पाउडर ऐड कर दें। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका आटा लगा लेंगे। तो देखिए हमने इसका आटा लगा लिया है। अब हम इसे एक मिनट तक हाथों की मदद से अच्छे से मसल लेंगे। हमने जितना आटा लिया था उसमें से हम चार पिज़्ज़ा बेस बनाएंगे। तो इस साइज़ की हमें इसकी लोई तोड़ लेनी है और पहले हम इसे हाथों की मदद से थोड़ा सेप देंगे। और फिर हमने यहाँ पर एक पॉलीथीन ली है, इस पर रख कर हम इसे अच्छे से स्प्रेड करेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी लगाकर इसे अच्छे से हाथों की मदद से स्प्रेड करेंगे। देखिए आप यहाँ पर बटर पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने हाथों की मदद से प्रेस करते हुए इसे अच्छे से बढ़ा लिया है। इसकी किनारियाँ फटी हुई है तो कोई फ़िक्र की बात नहीं है। इसे बढ़िया सा शेप देने के लिए हम इसे कट कर लेंगे। तो किसी धार वाली कटोरी से इसे प्रेस करके अच्छे से कट करेंगे और बाकी के आटे को हम निकाल लेंगे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा बेस बनकर तैयार हुआ है और बाकी के आटे में से भी हम इसी तरह बेस बनाएंगे। अब हमने तवा अच्छे से गर्म कर लिया है। जो बेस हमने बनाया है उसे हम तवे पे दोनों तरफ से कच्चा पक्का सेकेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। बस कुछ ही देर में एक तरफ से थोड़ा सा सिक जाएगा, तब हम इसकी साइड को चेंज करके दूसरी तरफ से भी इसे सेकेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमने इसे मीडियम फ्लेम पर दोनों तरफ से कच्चा पक्का सेक लिया। बाकी के बेस भी हमें इसी तरह सेक लेने हैं। अब हमने जो बेस बनाया है उस पर हम पिज़्ज़ा सॉस अच्छे से अप्लाई करेंगे।
और इस पर टॉपिंग सेट करेंगे। देखिए, आप यहाँ पर अपनी पसंद की कोई सी भी वेजिस ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने प्याज को इस तरह से स्लाइसिस में काट कर इस पर ऐड कर दिया। साथ ही में ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ टमाटर और थोड़ी सी बारीक कटी हुई गाजर। आप अपने हिसाब से कोई सी भी टॉपिंग ऐड कर सकते हैं। लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे पनीर। तो पनीर को हमने इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है। अब हमने लिया है ओरेगेनो, पिज्जा सीजनिंग और चिली फ्लेक्स। थोड़ा थोड़ा करके हम इसे पिज़्ज़ा पर अच्छे से स्प्रिंकल कर देंगे। देखिए, ये तीनों चीज़ें अगर आपके पास अवेलेबल ना हो तो आप इसे स्किप कर दें और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर इस पर ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ पर एक चीज़ क्यूब लिया है, इसे हम ग्रेट करके पिज़्ज़ा पर ऐड करेंगे। तो हमने जो चीज़ क्यूब लिया था उसे हमने पिज़्ज़ा पर अच्छे से ग्रेट करके ऐड कर दिया। चीज़ की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो हमने पिज़्ज़ा को सेकने के लिए तवा अच्छे से गर्म कर लिया है और इस पर हम इसे रख देंगे। अब इसे कवर कर देंगे और इसे हम लो फ्लेम पर सेकेंगे। देखिए, गैस की फ्लेम को अगर आपने हाई रखा तो ये जल भी सकता है। तो हमें इसे कवर करके तब तक पकाना है जब तक इसका चीज़ मेल्ट ना हो जाए। इस पिज़्ज़ा को हमने कवर करके लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए सेक लिया। अब देख सकते हैं कि इसकी चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और हमने जो इसमें वेजिस ऐड किए हैं वो भी अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। तो खाने के लिए तैयार है ग्लूटन फ्री जवार का पिज़्ज़ा। कितना बढ़िया पिज़्ज़ा बनकर तैयार हुआ है। इसे देखकर कोई कह सकता है कि हमने इसे जवार के आटे से बनाया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। पिज़्ज़ा बनाने का ये देसी जुगाड़ आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।